खेती सिर्फ गेहूं, धान और सरसों पैदा करना ही नहीं है। परंपरागत खेती के साथ साथ जितना खेती से जुड़े सब सेक्टर्स पर ध्यान दिया जाएगा, उतना ही किसान को आमदनी बढ़ाने में मदद मिलेगी। आपने कभी सोचा है कि मधुमक्खी पालन को ही अगर आप सोचें, एक रिसर्च कह रही है कि परंपरागत खेती कर रहा किसान 50 बी कॉलोनी की छोटी यूनिट अगर लगाता है तो हर वर्ष दो लाख रुपए की अतिरिक्त आय उसको शहद में से मिल सकती है, मधुमक्खियों के लालन पालन से हो सकती है। और इसके साथ साथ मधुमक्खी की मौजूदगी एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए सबसे बड़ा सेवादार अगर कोई है तो मधुमक्खी का काम होता है। पॉलिनेशन सपोर्ट में भी मधुमक्खी बहुत बड़ी भूमिका निभाती है। मधुमक्खी पालन हो, मछली पालन हो, गन्ने, क्रॉप रिशूट्स, ये रेसिड्यूज में से आज इथेनॉल का उत्पादन हो, इस पर व्यापक रूप से काम हो रहा है। किसान के खेत की कोई चीज वेस्ट नहीं है। उसको समझाना पड़ेगा कि उसके खेत की हर चीज एक प्रकार से वेल्थ है। और इसके लिए आज के समाज की डिमांड पूरी होती है और इसलिए परंपरागत खेती में जुटे किसानों को ऐसे सब सेक्टर्स के प्रति जागरूक करने का, उनकी मदद करने का काम मैं विश्वास से कहता हूं, प्रगतिशील किसान हो, BAIF जैसी संस्थाएं हो, राज्य सरकारें हो, भारत सरकार हो, किसान कृषि विभाग हो, ये सब मिलकर के एक मिशन मोड में टारगेट लेकर के काम करें, बहुत बड़ा परिवर्तन आ सकता है।